नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी यात्रा के दौरान चक्कर और उल्टी से परेशान रहते हैं? क्या आपको भी Motion sickness से जूझना पड़ता है? या आपके परिवार में ऐसा कोई व्यक्ति है जो मेनियर डिजीज़ की समस्या से परेशान है? यदि आपका जवाब हाँ है तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपकी समस्या के समाधान के बारे में। जी हाँ, Meclizine एक दवा है जो आपकी समस्या का समाधान कर सकता है। तो चलिए जानते हैं Meclizine के बारे में। Meclizine एक एंटीहिस्टामिन है जो मुख्यतः Motion sickness और Vertigo यानी चक्कर आने की समस्याओं के इलाज में किया जाता है। यह दवा काम कैसे करती है, इसके अन्य उपयोग क्या है, इसके खुराक क्या है, side effects क्या है और भी बहुत कुछ बातें हैं जो आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। Meclizine दवा के काम करने का तरीका बहुत ही दिलचस्प है। ये हमारे शरीर में उपस्थित हिस्टामिन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करके अपना काम करती है। Meclizine न केवल एलर्जी के प्रतिक्रियाओं को कम करता है, बल्कि ये हमारे मस्तिष्क के उस हिस्से को भी प्रभावित करता है जो संतुलन और चक्कर को नियंत्रित करता है। Meclizine के बहुत सारे उपयोग हैं। सबसे पहले बात करते हैं Motion sickness की, तो यात्रा के दौरान होने वाले चक्कर और उल्टी की समस्याओं के लिए इस दवा का उपयोग किया जाता है। Vertigo, कान के अंदर अंदरूनी कोई भी समस्या हो जिसकी वजह से चक्कर आ रहा हो तो उस केसेस में भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। मेनियर्स डिजीज़ में होने वाले चक्कर और सुनने की समस्याओं के लिए भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त यदि आपको नाव या फिर जहाज़ में बैठने के बावजूद भी चक्कर या उल्टी होती है तो उस केसेस में, और इसके अलावा प्रेगनेंसी में होने वाले उल्टी में भी कुछ एक हद तक इस दवा का उपयोग किया जाता है। Meclizine की डोज व्यक्ति के बीमारी, उसके उम्र पर निर्भर करती है। वयस्कों के लिए Motion sickness के केस में इस दवा को यात्रा से एक घंटे पहले दी जाती है। इसकी खुराक 25 से 50 mg के बीच हो सकती है। Vertigo और इंटरनल ईयर की प्रॉब्लम की वजह से होने वाले चक्कर की अवस्था में जो है इस दवा को 25 से 50 mg के बीच दिन में दो बार दी जा सकती है। 12 साल से ऊपर के बच्चों में ये दवा वयस्कों के बराबर दी जाती है, लेकिन 12 साल से नीचे के बच्चों के लिए जो इस दवा का उपयोग अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करें। Meclizine को जब आप लेते हैं तो ये एक घंटे के अंदर ही अपना असर चालू कर देती है और शरीर में इसका असर 24 घंटे तक रह सकता है। आइए जानते हैं Meclizine को किन लोगों को नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले है गर्भवती महिलाएं। गर्भवती महिलाएं विशेषकर तिमाही से पहले इस दवा का उपयोग ना करें। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी ये दवा नहीं लेनी चाहिए। ग्लूकोमा और पुरुषों में प्रोस्टेट समस्या से जूझ रहे लोगों को जो है इस दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। यदि Meclizine की ओवरडोज हो गई है तो आपको तुरंत ही अपने चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि इसके कुछ गंभीर साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा गंभीर नींद आना, बेहोशी, दौरे पड़ना और मेंटल कन्फ्यूज़न जैसी स्थिति जो है उत्पन्न हो सकती है। प्रत्येक दवा की तरह Meclizine के भी कुछ एक साइड इफेक्ट है, जिसमें मुंह सूखना, पेट में जलन, कब्ज रहना, सिर में दर्द, दिल की धड़कनों का अनियमित होना, ब्लड प्रेशर का लो होना, आंखों के आगे अंधेरा छाना, बहुत अधिक नींद आना, ये कुछ एक कॉमन side effects है। यदि आप Meclizine को लेने वाले हैं तो कुछ एक बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। इसको लेने के पश्चात जो गाड़ी नहीं चलानी चाहिए और बहुत ज़्यादा हैवी मशीनरी जैसे कि पावर प्रेस वगैरह होती है उसको नहीं चलाना चाहिए।
क्योंकि इस दवा को लेने के पश्चात आपको नींद आ सकती है। अल्कोहल का सेवन ना करें। अल्कोहल Meclizine के जो भी side effects है उसको और बढ़ा सकती है। Meclizine को कुछ एक दवाओं के साथ नहीं लेना चाहिए, जैसे कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेसेंट, जो कि नींद आने वाली गोलियां होती है, या कोई पेन किलर्स वगैरह भी हो सकती है। एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन्स और अन्य सारे एंटी हिस्टामिन दवाओं के साथ भी इस दवा को नहीं लेना चाहिए। Meclizine कई सारे ब्रांड नेम के साथ आपको आसानी से मिल जाएगी। Diligan, Vominos, P N B new, Gladbird, Mevert और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो आपको आसानी से मिल जाएंगे। किसी भी दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ आप तक इन्फॉर्मेशन को पहुंचाना है। Meclizine का आविष्कार 1950 के दशक में किया गया था। इसे एंटीहिस्टामिन की एक नई श्रेणी के रूप में खोजा गया था, जो विशेष रूप से Motion sickness और Vertigo के इलाज में बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित हुआ। क्या दोस्तों, कभी आपने Meclizine का उपयोग किया है? आपने क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी महसूस किए हैं? और इस दवा ने जो है आपको कितना अच्छा बेनिफिट दिया है? अपने एक्सपीरियंस को जो है आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस दवा के संबंध में कोई भी सवाल आपके मन में हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते रहते हैं। फिर मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप अपने और अपने परिवार का विशेष रूप से ध्यान रखें। धन्यवाद।